हालो आवरिवन, नमस्कार सभी को हमारे चैनल में एक बार आपका सभी का फिर सी स्वागत है, हमारे अच्छे सस्क्राइबरों का, हमारे जो देखने वाले हैं, सभी वीवर्स का, मैं अपनी चैनल में स्वागत करती हूँ, तो देखें, आज मैं आपको 34 चैस्ट के कोडिंग और जो हमारा नेक होगा, वह नेक है मेरा 6 और 11, चैस्ट है 34, कमर है 28, और नेक है 6 और 11, इसी के कोड़ी ये, चार ही नापे हमारे सोल्डर हमें निकालने हैं, और जो नेक वीड़ा था, वो हमें कितने निकालने चाहिए, और जो आर्मोला वो हमें कितने लेने हैं, तो मैं आपको सभी को बताऊंगी इसका एक गणित के माध्यम से आप टोटल निकाल सकते हो आपको ज़्यदा नाप की जरूरत नहीं होगी आपको नेप चाहिए सरफ चेस्ट का नेप चाहिए सरफ आपको कमर का ठीक है आप देखते हैं कमर है 28 उसको रहने दिजिए चेस्ट 34 और न अधर हमारा आपका त्यार रहेगा बेल्ट ब्लाउज का बेक साइड का पार्ट है यह आपका साधी त्यार रहेगा अगर आप 14 लोगे तो यह साधी त्यार इसकी लेंद्ध मिलेगी अब हम यहांपे सोल्डर किकने लेने हैं तो देखो 34 चेस्ट में और सबसे पहले तो चस्ट का साधी छटावा कैसे ज्याद करेंगे 34 डिवाइट 6.50 ठीक है बराबर हो गया आपको पांच पॉइंट तेहीं साता है यहां पर आपको सवा पांच इंच यह देखें आपको कि ALEX्याथ मीत्व कि दिखी हो ओ आपको अपको कि आपको इससे आसानी से दिखेंगे आपको सवा पांच इंच अप्मिंग दूसरे नंबर पर हम नेक विड़त लगाएंगे तो नेक यह देखिए यह नेक विड़त है और नेक विड़त हमें कितना लेना है चेस्ट का तीरवा भाग 2.61 हर जो मैंने दिये वे देखो 36 चेस्ट है नेक है यह वाला नेक विड़त है यह वाली सॉल्डर है यह वाले और आर्मोल है यह वाले हर साइज के अकोर्डिंग उपर नाम दिया हुआ है उसके बाद में आपको नेक दिया हुआ है यहाँ पे इतने की विड़त कितनी लेने हैं बताए गया है यहाँ पे सॉल्डर कितनी लेने हैं बताए गया है यहाँ पे आर्मोल हमारी कितनी आई है चेस्ट का तीर्वा भाग फिर कर लेते हैं हो सकता इसमें गलत हो थर्टी फोर डिवाइड बाई सफिकांच 5.61 इहां पर 2561 यहां पर 2561 आगया ठीक है यह वाला यहां पर यहां पर मैंने इस ही हैं यह 5.23 लिखा हूं है चेस्ट का शाड़े छटा भाग फिर्टेफिक है यहां पर it's Luke 61 और अब में हमारी नेक विड़त होगी यह वाली तो यह 2.61 यहां पर मैं All ले रही हूं आपके जीतना भी 25 पॉइंट एक्स्ट्रा उससे जो कम बनता है जैसे सवादो बनता है 2.30 का जैसे 2.61 का धाई बनता है 2.64 का धाई बनता है वैसे ही आपको लेना है जो इसकी कम वाला होगा सवादो धाई पॉरे तीन इससे जो थोड़े 15 द शुपर होते हैं आप नीचे वाली ग्रेड में लीजिएगा तो यह हमारी हो गई है 6 इंच यहां पर आगे का नीक हो गया है और नेक की विड़त मैंने आपको निकालनी बता दिये कि आप कैसे नेक की विड़त निकालोगे तो इन नेकों के अकोर्डिंग आपको नेक की विड़त निकालनी निकाल दे हैं. एसी निक और चेस्ट के अकोर्डिंग आपको pain kun डिकाल दे हैं और इसी निक और चेस्ट के अकोर्डिंग हम ये आर्मौल जान ले थीक है अर्मौल का एक ma Ayigan ये तो यह हमारे हो गये है या पंपे आर्मौल मौने शाईंच तो यहां पी मैंने यह पोने चैंज पर मार्किंग कर दिया है यह वगा ठीक है अब इसको हम चेस्ट में लेंगे तो बेल्ट का सबसे पहले तो आप चेस्ट का फोर्थ बाग ले लो यह हमारा चेस्ट का फोर्थ बाग हो गया है अब हमें इसमें एक्स्टा कितना लेना है तो मैं प्लस वन इंच ले रही हूँ लूजिंग के लिए माल लीजिए या फिर ये जो टक्स पॉइंट आएगी आँसे जो डार्ट लगाएंगे हम उसके लिए माल लेजिए तो ये हमारी एक लूजिंग एक इंच लूजिंग के लिए है और इसमें मेरे पास एक इंच सवाइंच ये हमारे पास मार्जन रहा है आप इस ब्लाउज में डेर्ड इंच मार्जन जरूर लेजिएगा ठीक है हमें मार्जन लेना आगे डेर्ड इं तो ये हमारा अगे का पार्ट है, अभी मैं आपको आगे का पार्ट बता रही हूं, बेक साप है की पार्ट में अब यहां पर हमने आधा ही इंच साड़े-3 मुझको लेंद त्यार रखनी है और मैंने आपे लिया है 14 इंच लिया है या आधा इंच एकस्टा ही लिया है जो कि हमारी सॉअलर की सिलाई के लिए होजा है जो बीच वाला में एकस्टा चाहिए एक 1 इंच उसके हम आपको बता तो यह मेरा सवा 11 इंच हो गया यहां पर हमें मुझे एक्सा कितना ले रहे हैं देखो मेरे इसमें मार्जन आ रहा है मैं मार्जन आपको कपड़े पर रखके और कटिंग करके बता हैं कि मार्जन कैसे दिया जाता है यहां पर देखो मेरे यह जो है उपर में हमने वन इंच एक्स्टा लिया था साड़े आठ में और यहां पर मैं टू इंच एक्स्टा ले देएं तो साड़े आठ प्लस टू साड़े दस इंच यह हो गया हमारा साड़े दस इंच और इस साड़े दस को मैं उपर जो हमारा साड तो यह कौन सी है यह मेरे फिटिंग की लाइन है मार्जिन जो होगा अभी एक्स्टा होगा इसमें कोई मार्जन नहीं लिया है क्योंकि यह पर छोटा है मैं आपको अभी कप्ड़े पर बताऊंगी तो इसमें आपको मार्जन लेना बताऊंगी यह हमारी योग पट्टी इंच पर तो यह में 9 इंच पर डाट पौट लगा रही हूं यहां पर अब यह डाट कितनी लगाएंगे हम 2 इंच की कितना हम लिया था यहां पर यह इस लाइन पर हमने यहां पर कितना एक्स्टा लिया है टू इंच, टू इंच हमें यहाँ पर एड़ कर देना है यह हमारी टू इंच की एक यूग डाट हो गई है यह आपको 34 इंच और बैल्ट ब्लाउट सिखाया जा रहा है और इसके आप बहुत अच्छे से फर्माकटिंग करें और कागज के उपर आप इसकी तीन चारवार फर्माकटिंग करें आपको बहुत अच्छे से इसमें सीखने को मिल जाएगा तो यह हमारी हो गई है डाट पॉइंच इस तरफ वन इंच और यहाँ से उपर में नाइन इच पर हमारी डाट पॉइंच है और यहाँ से हमारा चेस्ट का दस्वा भाग इसकी दूरी होती है में सेंटर जो इसकी जो में लाइन है यह वाली है यह हमारी चेस्ट की दस्वा भाग होती है और फिर इसके एक इंच इस तरफ और एक इंच इस तरफ तू इंच आम ने दे दिये यहां पर आप 5 इंच की एक हलकी सी डार्ट लगा ले और यह डार्ट हमारी यहां से दोनों की मिडिल सेंटर में हो सकते हैं नेक का जो पार्स होता उसकी यहां फिर आप नीचे से 2 इंच पे लगा सकते हो यहां पर हमारी जो डार्ट होगी वो होगी फिर भी 2 इंच पे यहां इस डार्ट को आप पॉण इच्की कर सकते हों। अब यह हमारी 4th और 1st डार्ट होती है, इस डार्ट को हम ऐसे तीर्चा लेना है। यह डार्ट इसकी क्रोश में होनी चाहिए। देखो यह वाली जो लाइन होती है इस स्लाइन करोफ इस में हम इसमण को लगाएंगे हैं है और दाए इस की ले ऊज़ानी यह लेंंगे और सब्सक्राइब आने निकिन किे लिए एकुदेत यह कु लिए यह कॉनंच को पाव निक्ट को भाज़ें तो यह हमारी पाविज की डाट हो गई है तो यह हमारा four darts का ड्राफ बन गया है अब मैं आपको इसको कटिंग करके बता रही हूं और बेक साइट के पार्ट में आपको देखो कुछ भी नहीं लेना है बेक साइट के पार्ट में आप इतने ही सोल्डर लेंगे और बेक पीस्ट का चूता बाराग marking करेंगी और कमर का फूर्थ बाराग का रंचा ह 12 प्लॉस आदा इन्च 27 और इसी तीर्ण चपा यहां से आपको डियर डिल्स का मार्जन है इसमें हम साथ में मार्जन ले लेते हैं तो यह हमारी नीचे की जो है योगपट्टी हो गई है यह हमारी योगपट्टी मार्जन के सहीत है और यह जो उपर वाला पार्ट है इसमें अपने मार्जन नहीं लिया है अब मैं आपको इसको कपड़े पे कटिंग करना बता रही हूँ फ्रंट पार्ट को कटिंग करने से पहले मैं आपको बेक साइड का पार्ट कटिंग करके बता देती हूँ कि बेक साइड की पार्ट में में कैसी कटिंग करना चाहिए तो यहांपके आप सोल्डर हो गया है यहाँपे ए가 नेक विड़त हो गया है सवादो इंच और यहाँपी नेक का 4 वागर शाय प्लास हाप इंच 8 इंच हाप इंच किसके लिए ले रहे हैं ये भी मैं आपको बता दूँ ये हमारा 2 इंच का मार्जन है ठीक है और हाप इंच जो हमने कमर में एक्स्टा लिया है कमर का 4 बाग प्लस हाप इंच वो इसलिए लेते हैं या पर जो हमारी डाट लगाते हैं उसके लिए तो ये डाट मैं लगा रही है आपे 3,5 इंच तक खीक है पावींच इस तरब से पावींच इस तरब से तो ये हमारी टोटल डाट हो गई है आधा इंच की ये डाट होती है और इसको अमने 3,5 इंच तक की लिया है क्यों कि इसमें नेक आपका डाउन पे है तो आप इसको छोटा ले सकते हो अगर आपका नेक उपर तक बंद हो तो आप इसको बड़ा ले सकते है तो ये हमारी डाट हो गई है ये हमारा चेस्ट का 4 इंच प्लस आप इंच इसके लिए तो ये आपका सवा इंच का सेप हो गया यहां पे तो अब आप इसको कटिंग कर सकते हैं कटिंग करने से पहले आप इस पे हलका सा हर पाइट में आप चाहे मैं बताऊं या ना बताऊं हलका सा यहां पे हलका सा यहां से सेप लगा ले तो यह हमारा सेप हो गया है अब हम इसके ऐसे ही कटिंग कर लेते हैं तो आप देखो जैसे मैंने चेस्ट का फोर्ट पाग प्लस वान इंच इस में लिया था लूजिंग के लिए और यहां पर टू इंच दिया है यहां पर मार्जन नहीं लिया हुआ है तो यह यहां पर देखो मैंने कपड़े में जब मैं कटिंग करती हूं तो यहां पर दो इंच मार्जन का ले लिया मैंने एक्ष्टा तो इसको हम ऐसे कटिंग करेंगे बाकी जो पाइटे बिल्कुल ब्राबर में लेंगे सिर्फ हमें जो मार्जन नहीं लिए हमारे फर्मे में तो वहां पर यहां पर हम मैंने यहां पर मार्जन ले लिया है टू इंच और अब मैं इसको बिल्कुल ब्राबर ब्राबर यहां पर यहां पर इस ओल्डर में और पूरे ड्रॉइंग की हुई है तो अब हम इसको ऐसे कटिंग करेंगे तो यह देखो यह है योग पट्टी योग पट्टी में हम दोनों की सिलाई इसकी और इसकी जो सिलाई है वो यहां पर हमने एक्स्टा ले ली है अगर आप पहले ही पार्ट्स में इसकी स्टिचिंग एक्स्टा ले लेते हो तो आपको लेने के जरूरत नहीं पड़ते हैं और जैसे कि मैंने 14 इंच ही ली थी इसकी लंबाई तो इसमें मैंने यहां पर इसकी जो स्टिचिंग के लिए जो भी स्पेस चाहिए उसको मैंने य जोगपट्टी में एक्स्टा एड़ कर लिया है आपको दिखता है यह एक सिलाई इसकी और एक सिलाई इस पार्ट की ताकि हमारे आगे पिछे के दोनों पार्ट बिल्कुल बराबर रहें अब यहां पर हमारा कोई भी पार्ट छोटा नहीं होने वाला है और हमारे जो पी यह हमारी पहली डाट होती है और इसको हमने उपर से नाइन इंच तक लेना है यह नाइन इंच हो गया है यहां से आपको दोनों साइड में वन वन इंच लेना है वन इंच इस तरफ में वन इंच इस तरफ में और इस तरफ में ऐसे आपको यह डार्ट लगानी है तो य कि आपके हमारी इसी सिलाई आगई है अब आप इसको ऐसे देखों 29 कीजिए यहां से इसको इसे करेंगे तो यह हमारा पार्ट जो है से बिलकुल हो जाएगा बराबर में तो यह हमारी सब्सक्विड फैल पार्ट हो गया है ये टू इंच की, ये पॉन इंच की, ये भी पॉन इंच की और ये पाव इंच की तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा, थैंक यू